आप सभी विद्यार्थियों का हार्थिकस्वागत हार्थिक अबिद्र में पढ़ने लिए बीए फस्टियर में यानि बीए फस्टियर जोग्राफी का सिल्यवस देखें आपके जो नया सिल्यवस है उसमें क्या चेंज हुआ है किस परकार के प्रस्ण आते हैं कितने प्रस्ण आते हैं उनमें से कितने प्रस्ण आपको यानि कितने प्रस्ण करने होंगे किस परकार का पेपर आएगा इन सभी के बारे में आज हम जो है वो पढ़ेंगे और बहुत ही important topic है तो इसलिए आप जड़ा देखेंगे यानि जो जो ग्रोफी है इसमें आपके practical कितने नंबर का होता है एक तो इसके लावा theory के जो अंग है है वो कितने नंबर के होते हैं इसके बाद आपके दो पेपर होंगे दोनों पेपर के नाम क्या है कैसे इन में से प्रस्ण आते हैं उनका पाठ्थी ग्रम आपका क्या है इसके बारे में हम करना है उन सभी के बारे में आज हम पढ़ेंगे तो आएए देखते हैं आपके स्लेबस से ही शुरू करते हैं और उसी के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आपको कितने चेप्टर पढ़ लेने चाहिए ताकि आपके अच्छे अंग के आ जाए यानि में बात यह है कि इ अच्छे आने चाहिए और वो कैसे आए इसके लिए हम आज चर्चा करेंगे इस पर पाच्छी तरम पर पाच्छी तरम के साथ में तो आए देखते हैं उससे सिलेबस को और उसके बाद विश्तर चर्चा करते हैं तो यह देखिए विए पार्ट पर्थम भूगोल आपके दो पेपर होते हैं कितने पेपर होते हैं दो पेपर होते हैं और पर्थम पेपर जो है उसका नाम है बहुतिक भूगोल बारत का बहुतिक भूगोल क्या नाम है उसका बहुतिक भूगोल नाम से पहला पेपर जो आपके है अब पहले पेपर में आपके क्या-क्या आने चाह है समय जो है और आपके प्रायव की परिक्सा है वो भी होगी 55 अंग का फरस्ट पेपर होता है आपके अधिक्तम अंग है वो कितने हैं इसके 150 अंग है कितने हैं 150 अंग है और नियुंतम उत्तिरनांक जो है यानि जैसे माम लो उसमें बेहें64 अंग है और अधिक्तम अंग है वो प्रेक्टिकल के कितने हैं 50 अंग होता है और इसके अलावा 150 heujhbbbbbbf coating इसमें अठार्ही म होता है उस प्रयक्तान जरूरी है। इसमें चोवान अंग आने जरूरी है जरूरी है 1050 में से और 727 यह वह जरूरी है दोनों प्रमिर में पया करें कि आप 24 अंग आते हैं तो आप पास माने जाते हैं है तिसमें पूरे प्रशन करने मोरी पंधरा प्रशन है Aristotle प्रस्ण और इसमें 10 पूरे प्रसन हैं नंबर का आते हैं और यह कीज़स से कम से हम देख लेगी, बे भाग होता है उसमें भी 15 ही आते है, व्यक्त LOVAOR, कितने प्रस्वों आते हैं पांस प्रसंदे है और इसमें प्रस्वनों के उत्तर देने हैं पर दे एक प्रसन है वो तीन अंक का है और आपके पचास सब्दों में उसके उत्तर देने हैं यदि मैं बात करूँ आपको तो ये तो जो पहला जो भाग ए है ए भाग ए उसमें जो दस प्रसन आते हैं वो अती लग उत्रात्मक होते हैं जिनका एक सब्द मे भी उत्तर हो जाता है, यہा ज्यादा से ज्यादा 20 सब्द जो है maximum होते हैं, और यह 50 सब्दों वाला है, इसको हम लगू तरात्मग परसं केते हैं, तो आपके लगूत्रा आत्म परशन है वो कितने होगे पांस परसन परसन आएंगे तीन तीन अंको का आएंगे यानि 15-15 & 35 कितने और 45 अंगों के आपका पार्ट C होगा पार्ट C जो है पार्ट C में खुल 6 प्रसन आएंगे कितने प्रसन आएंगे और 6 प्रते की 1 में और प्रते की 1 प्रसन करते विए तीन करना है आपको कितने प्रसंद करने तीन प्रसंद करने एक प्रसंद का अंकबार 15 है तो इस परकार क्या होगा कि तीन प्रसंद तो बड़े करने हैं आपको तीन प्रसंद बढ़े करने हैं पांच लगूतरात्म करने हैं और दस से अति लगूतरात्म करने हैं यानि अठारा प्रसंद आपको करने हैं कितने प्रसंद करने हैं अठारा प्रसंद करने हैं अब आप देख लिए आपके इकाई ए में जो है कौन-कौन से पाठ है इकाई ए कि बोढ़ी को रासायनी का वश्ता है प्रत्वी के अभ्यंत्रिक संद्टना है प्रतिया है भूबे जानिक समयवापनी है और वेगनर का माहधीप की विस्ता पर सित्धान्त है प्लेट विवर्तनी की यह समयंस्तती है यह तो आपके है यानि एकाई एमें यानि ए भाग में आपकी डेक हैं परवत निर्भानकर सिटांत निर्भान के सिटांतों में जोली कोबर और सुद्धांत दो दियए हैं वह इसके इसके बाद भू संचलन है बूस अंजलन में आपको पटल विरूपन पल ब्रंस और वलन आकस्मिक अंतरजात पल नहीं यह पढ़ने है जैसे बूस अंजलन में आपको पटल विरूपन ब्रंस और वलन और आकस्मिक अंतरजात पल में गुकल्प और ज्वाला मुखी पढ़ना है शेल यहर। जो सेल हैं, शेलें जो हैं उनके प्रकार पढ़ने, उनकी विसेष्टाईए पढ़ने हैं, अपक्षे और मर्दा निर्वान, कृमारमा को पढ़ने हैं, अपरधन की बारे में पढ़ना है, डेविस आर पेंग की जो इसमें संकल्पना है, अपरधन चकर की वो अब आपके जैसे मान लो, part 3 है, part 3 में वायू मंडल का संधन और इस्तरीकरन पढ़ना है, सूर्य ताप, प्रत्वी का उस्मा बजट, यह पढ़ना है, तापमान और वायू दाप पढ़ना है, वायू मंडल ये संछरण पढ़ना है, ग्रहीय और स्थान ये पवने पढ़ने ह वायुष्यां पढ़ने वताक्र उसन कटी वंदिये और सितोशन कटी चक्रवास पढ़ना वर्षन के प्रकार पढ़ना है कोपेन और थौंवेट का जो जल्वायु वलगिकरन है वह पढ़ना है माशागरी निक्षेप है वो पढ़ना है प्रवाल वितियां पढ़ना है डार्वीन मरे और डेली के अनुसार प्रवाल वितियों के प्रकारूर पती पढ़नी है पढ़नी किसके अनुसार है यानि प्रवाल वित डार्वीन मरे और डेली इनके अनुसार प्रवाल वितियां प मेमोरी काई इन किताबों मैं से भो लगवग क्टर रहे हैं और वेसे आपको पूरा सी लेबस कराने का प्रियास है कि आपको पूरा सी लेबस करवा जाएगा इसलियक आप मेरे साथ इसके लावादा दूसर का है आपके उसमें है राजस्थान का को ने क Should मैं प्रंब माइले इकाई में आपके 10 परसन है दूसरी तक परसन आपके करने है अब हमें जैसे इसका पाथ्य द्रम क्या देख लीजिए आपको यानि जो बड़े परसने वो 400 सब्दों के यह ज्यान रखना 400 सब्दों तो उत्तर लिख सकते हैं 400 सब्दों बहुत होते हैं फर्स लिकाई में आपको राजस्थान की अवस्यति पढ़नी है कि राजस्थान की बारे में पढ़ना है मिट्टी और परदेश के बारे में मर्दा खशर रन ओं वो गतने प्रकार की राधस्थान की इस के बारें पुद्द्न में भूमीव्योग करशे के प्रकार और विशेष्थाइ इस चांबल माही प्रियोजन्ह यह aiy ah उत्पादो डेरी विकास कारिग्रा में हमें पढ़ेंखुँ पढ़ना है कोई पेट्रोल्यम और प्राकरति गैस विज्जद सकति संसादन के रूप में जल विज्जूत और गेस गेर परंप्रागत उनके बारे में पढ़ना है के बारे में पढ़ना है उत्यों को बारे में पढ़ना है सुप्तिवस्तर उज्योग सिमेंड पत्तु आहाने अंग वित्रण क्या है ॉत्पाद्न यह वस्थानी क्रण का स्व्यश्म करना है सास रॉत्य सत्रत सक्तु सवर्द Hang mor सवतनता परसाथ से अपरती के कारण और समश्यां पढ़ना है परमुक जंजातियों का सामाजी पर शांश्कृतिक जीवन पढ़ना है बील गड्राश्या मीना एन जो यह उस जंजातिहों के बारे में पढ़ना है उसमें याटायत की साथ में में पढ़ना है आपको शड़क रेल और वायुमार्गों के बारें पढ़ना है मरुस्तल के बारें पढ़ना है अरावली हाडोती पूर्वी मेदान का प्रदेश ये पढ़ना है विस्तर देजन करना है बोतिक परियावन सामाजिक और सांस्कृतिक परियावन आर्थिक पक्स मानु विकाज की संकल्पना जिसमें परमुक्षंके तक भारत के अन्य राजियो के संदर्प में राजस्थान का मानु विकाज सुचकांग यानि SDI कितना है राजस्थान मेलाओं की सदी पढ़ना है जनांकी की सामाजिक आर्थिक स्वास्ते और पोस्टन के बदलते पहलू यह सभी आपको पढ़ने है कसे की यह जानद करके आपके अपके सार्न डू यह को सब्प्रनी जिश्यान की है कि यह आपके स्वाइए उमेर खरता है आपके लिए और करते हैं थोड़ा सा आपको प्रायोगीक के बारे में बता देता हूं कि प्रायोगीक के बारे में आपको क्या है प्रायोगीक में आपको जैसे 20 विद्यार्थियों के बेज के लिए यानि 4 गंटे का कालांस यानि कहने का अर्थ है कि आपको तीन तरे के जो है एक तो प्रियोक्साला कारी 3 गंडे या वटी का है पांच में से 4 अभ्यास हल करने अभिले कारी और मोखी कारी 2 गंडे का है और चैतर सर्वेक्शण और लोखी 3 गंडे का है यानि जो है योग कितना हो गया यानि जो है आपके पाठ्यक्रम योग है यानि इस प्रकार की जो बीस विद्यारति है बीस विद्यारतियों का योग इस प्रकार हो जाता है पचास नंबर की ये 20 नमबर का तो आपके प्रियोक सालाकारी है, 15 नमबर का अभिलेग और मोखिक है और 15 नमबर का आपका छेत्र सरवेक्षन है, तो ये 50 अंगों का है, अब 50 अंगों का आपके पाठ्य ग्रम क्या है देखिए, मानचित्र कला की प्रकरती, विशेचेत्र, मापनी, सरल, विक्रि प्रक्तिकरण, उच्चावच निरूपन की विदियां क्या है, वो आपके यानि जो प्रैक्टिकल फाइल है, उसमें दर्शानी है, गाठियान, जलप्रपात, इनमें साथ कोई भी जो है, अपने इसाब से तोपिक है, वो छाट कर बना सकते हैं, इसके लावा इस्तलाकृत प्रतिक पत्रकों का अधियन है, भारत के इस्तलाकितिक पत्रक है, उनकी पदत्य है, भारत की परवत्य और मेदानी चेत्रों की आपकरतियों के बारे में आप लिख सकते हैं, अपवा चेत्र के बारे में, मानो बसाव चेत्र के बारे में, परिवान संचेर के बारे में, औ विक्तिरन और परतिछेदर विदियां और माला विदि यह विदियां आपको अच्छी त्यार कर लेनी है तो आप जिसे आप जोग्राफी की किताब लाना चाहते हैं कि कौन सी प्रयोगी किताब आप लाना चाहेंगे तो MSJN की किताब है प्रयोगी गूगोल साहिते वाउन आगरा जो भी हिंदी मीडियम की है और यह हिंदी मीडियम की बुक है तो आपके लिए अच्छी है यानि इसमें से आपको सारे चल्प्रेवों मिल जाएंगे उमिद करता हूं आपके समझ माया है और प्रतिए एक बुक करते है यह हिंदी मीडियम की अब रखके सिर्णी एक भाउन आपके सुझ को सवच खब करता है और यह है यह है यह है वाज करते है तो MSJN की कितो कि बुक है यह है यह है तो